इस वीडियो में Live Demo पूरा प्रोसेस बताएं कैसे आप लोग आरटीआई के थ्रू मात्र दस रुपया में CA Foundation June 23 का CERTIFIED COPY मंगवा सकते हो। आपके मन में जितना सारा डाउट होगा वो सारा डाउट भी क्लियर हो जाएगा इस वीडियो को अगर पूरा कंप्लीट देख लेते हो। अगर आप पास कर गए तो भी मंगवा सकते हो अपना CERTIFIED COPY देखने के लिए। अगर आप फेल कर गए तो भी आप आरटीआई के थ्रू मात्र दस रुपया में अपना CERTIFIED COPY मंगवा सकते हो। और जिस भी स्टूडेंट्स को वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई करना या आईसीएआई वेबसाइट के थ्रू, आईसीएआई के थ्रू CERTIFIED COPY या इंस्पेक्शन के लिए अप्लाई करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिएगा, जितना सारा आपके मन में डाउट आ रहा होगा ना वो सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। हाँ, आरटीआई से जब आप लोग अप्लाई करोगे तो आपको एक फॉर्मेट का जरूरत पड़ेगा। मैंने फॉर्मेट Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दिया है 10 अगस्त 2023 वाले डेट में। तो आप अगर टेलीग्राम चैनल पे जाते हो तो 10 अगस्त 2023 वाले डेट पे चले जाइएगा, आपको फॉर्मेट मिल जाएगा आरटीआई का। और कैसे आरटीआई फाइल करना मैं इस वीडियो में डिटेल में बात करूंगा, तो प्लीज़ एक बार फिर से बोलना है, वीडियो को स्किप ना करें। और हाँ, मेरे हार्डवर्क को अप्रिसिएट करने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोगों को गूगल पे लिखना है R T I online G O V dot in या आरटीआई भी लिखोगे ना तो आप सर्च करोगे तो R T I online G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोग चले जाओगे। और हाँ, ध्यान से बातें को सुनना, जैसे ही दस रुपया का पेमेंट करना, चारों कॉपी के लिए आप CERTIFIED COPY मंगवा सकते हो। जैसे ही पेमेंट करोगे दस रुपया का भी ना, तो आपको कंफर्मेशन मेल मैसेज आ जाएगा अड़तालीस घंटा के अंदर में, चौबीस से अड़तालीस घंटा के अंदर में। आप लोगों को क्लिक here जो शो करा उस पर क्लिक कर देना। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना, ध्यान से बातें को सुन लेना। अगर आप लोग पेमेंट पेज पे नहीं जा पा रहे हो, इसका ये मतलब हो गया कि आप लोग आरटीआई फॉर्मेट में मिस्टेक कर रहे हो, उसको सही करना। मैंने आरटीआई फॉर्मेट को शेयर किया, उसमें अपना डिटेल फिल करना है और आपको अपडेट कर देना। जब तक अगर आप पेमेंट पेज पे नहीं जा रहे हो, इसका यही मतलब होता है कि आपने फॉर्मेट में मिस्टेक की, यहाँ पे टिक करना है, सबमिट कर देना। जैसे ही सबमिट करते हो, वेबसाइट अभी स्लो चल रहा है। आप लोग जितना आसान समझते हो ना उतना आसान नहीं है आरटीआई फाइल करना। प्रॉब्लम होता है आरटीआई फाइल करने में, तो आपको धैर्य रखना और बार-बार ट्राई करना। अगर एक बार में फाइल नहीं होता है तो सबसे पहले मिनिस्ट्री को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर जो होगा वहाँ पे आप लोग सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही यहाँ पे सिलेक्ट करते हो, इसके बाद आपको सिलेक्ट करना है, आप सीए का CERTIFIED COPY मंगवा रहे हो फाउंडेशन का, तो यहाँ पे चार्टर्ड अकाउंटेंट को यहाँ पे सेलेक्ट करना, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेना। जैसे ही इसको सेलेक्ट करते हो, इसके बाद यहाँ पे आपको सारा डिटेल फिल करना, आपको मेल आईडी लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, ठीक है, आपको नाम लिखना है। मेल आईडी में मिस्टेक नहीं करोगे। कुछ ऐसा होता है कि आरटीआई स्टूडेंट्स फाइल कर रहे होते हैं, मेल आईडी में मिस्टेक करेंगे तो उनको कैसे कंफर्मेशन मेल मैसेज रिसीव होगा, तो ये भी चीज़ को आपको अच्छे से ध्यान देना है। जैसे ही आप लोग मेल आईडी लिखोगे, फिर आप लोग रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिखोगे, फिर आप लोग अपना नेम लिखोगे, कंफर्मेशन मेल आईडी एक बार फिर से लिखोगे।
जेंडर सेलेक्ट करोगे, फिर उसके बाद एड्रेस लिखोगे। और हाँ, ध्यान से बातें को सुनना, जब आप लोग आरटीआई फाइल करते हो कंफर्मेशन मेल मैसेज रिसीव हो जाता है, इसके बाद आपको 30 से 40 दिन वेट करना है। इसके अंदर में आपके मेल पे सर्टिफाइड कॉपी आएगा, ना कि आपके एड्रेस पे डिलीवर होगा, मेल पे आता है। यहाँ पे सारा डिटेल नॉर्मल है, इसको आप लोग अच्छे से फिल कर लेना। इसके बाद एक फॉर्मेट का जरूरत होता है, वो फॉर्मेट मैंने आज के डेट में Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दिया है। और यहाँ पे आपको एक फाइल अपलोड करना होता है, वो फाइल आपका एडमिट कार्ड होगा CA Foundation का, ठीक है। कैप्चा फिल करना है, कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना। अगर सबमिट करके करते हो और पेमेंट पेज पे नहीं जाते हो, इसका एक ही मतलब है फॉर्मेट को सही करना। कोई भी सिंबल गलत लिख दिए हो या ऐसा कुछ भी चीज़ गलत लिख दी हो, वहाँ पे स्क्रीन पे आपको शो कर तो आपको उसको सही करना है। इसके बाद पेमेंट पेज आ जाएगा, पेमेंट करना है, बात खत्म हो गया यहाँ पे, और आपको कंफर्मेशन मेल मैसेज आ जाएगा। मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब लिखने के बाद कंफर्म ईमेल आईडी, नेम लिखना है। इसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर इसके बाद आपको एड्रेस लिखना है। एड्रेस शॉर्ट एंड सिंपल में भी लिख सकते हो, इतना नहीं कि डिटेल में ही लिख दीजिएगा। फिर पिन कोड लिखना है, पिन कोड लिखने के बाद आप लोग रूरल में रहते हो, अर्बन में रहते हो, अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद लिटरेट हो या इलिटरेट हो, लिटरेट ही हो गए आप सारे स्टूडेंट्स तो लिटरेट सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो तो ट्वेल्थ पास आउट को सेलेक्ट करेंगे। अगर आप ग्रेजुएशन पास आउट हो देन ग्रेजुएशन हो, ऐसा नहीं कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में होगे ना तो ट्वेल्थ पास आउट ही सेलेक्ट करना है। इसके बाद क्या करना है, फिर से मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद पॉवर्टी लाइन में नो लिखना है, ठीक है। येस पे क्लिक कर दोगे तो डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे ये फॉर्मेट है, वैसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी फॉर्मेट दे दे रहा हूँ, जहाँ पे आपको चेंज करने का ज़रूरत पड़े, जैसे कि फाउंडेशन के जगह पे फाउंडेशन ही रहने दीजिएगा, इंटरमीडिएट एंड फाइनल वाले को हटा दीजिएगा। समझ रहे हो ना मैं क्या कहने का कोशिश कर रहा हूँ और कौन सा एग्जाम दे रहे हो, तो यहाँ पे लिखना है ये नीचे से ही स्क्रॉल डाउन, यहाँ पे name, date of birth, father's name, अपना डिटेल सारा यहाँ पे फिल करना है। यहाँ पे लिखा हुआ कंडक्टेड इन नवंबर ट्वेंटी एग्जाम नहीं लिखना है, आपको लिखना है कंडक्टेड इन जून 23 एग्जाम। ये फॉर्मेट में थोड़ा थोड़ा चेंजेस करोगे, फॉर्मेट को एक बार अच्छे से देखना है कहाँ कहाँ पे हमें चेंज करना है, वहाँ पे चेंज करके एडिट करके आप लोग कॉपी पेस्ट कर लोगे, सिंपल सा बात है। तो वैसे ये फॉर्मेट आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, चाहो तो आप लोग Chartered Studies से कॉपी पेस्ट करके एडिट कर सकते हो टेलीग्राम चैनल से। तो टेलीग्राम पे सर्च कर लेना है Chartered Studies, 10 अगस्त के डेट यानी कि आज के डेट में मैंने आरटीआई का फॉर्मेट अपडेट कर दिया, आप लोग वहां से डाउनलोड करिए, ये फॉर्मेट को कॉपी पेस्ट कीजिएगा, फिर कैप्चा फिल कीजिएगा और यहाँ यहाँ पे आप लोगों का CA Foundation June 23 का एडमिट कार्ड अपडेट करना होगा। तो ध्यान से बातें को सुन लेना, एडमिट कार्ड जब आप लोग अपडेट करोगे तो फाइल नेम 12 डिजिट से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो शॉर्ट कर लोगे, फाइल नेम को रीनेम कर लोगे, कैप्चा फिल करोगे। कैप्चा फिल करने के बाद एक, एक और बात ध्यान से बातें को सुना, मेक पेमेंट करोगे, मेक पेमेंट वाले पेज पे नहीं आएगा, बार बार एरर होगा तो आपको दोबारा दोबारा ट्राई करना होगा। सेम प्रॉब्लम मेरे साथ होता है, आपके साथ भी सेम प्रॉब्लम होगा। आरटीआई फाइल करने का दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। आरटीआई वेबसाइट पे प्रॉब्लम होता ही होता है कि बार बार आपको फाइल करना पड़ेगा। अगर पेमेंट वाले ऑप्शन पे नहीं जा रहा है तो आपको ये तो बता दिए कि फॉर्मेट को सही कीजिएगा। जैसे ही पेमेंट वाले ऑप्शन पे आएगा तो पे नाउ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही पे पे क्लिक करते हो इसके बाद आपको पेमेंट गेटवे पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग पेमेंट गेटवे पे क्लिक करते हो, पे पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही पे पे क्लिक करते हो तो ध्यान से बातें को सुन लेना, बार बार ऐसा एरर आएगा। तो इसका ये मतलब नहीं हुआ कि आपके साथ ही ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, सबके साथ ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो आपको बार बार अलग अलग टाइम में देखते रहना है। किसी भी टाइम आपको ऐसा हो सकता है कि पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाए। मैं ऐसा इसीलिए बोल रहा हूँ कि मैं खुद परेशान रहता हूँ कि पेमेंट करने का ऑप्शन ही नहीं मिलता रहता है, तो पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाए। अगर आप लोगों को जल्दबाजी है तो आईसीआई वेबसाइट के थ्रू आप लोग सर्टिफाइड कॉपी या वेरिफिकेशन के लिए अप्लाई कर दीजिएगा, सिंपल सा बात है। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, यहाँ पे आप किसी भी रूट के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। मैं क्यूआर कोड स्कैनर से पेमेंट यहाँ पे कर देता हूँ। पेमेंट करने के बाद आपको 24 से 48 घंटा के अंदर में कंफर्मेशन मेल मैसेज आना चाहिए। नहीं मेल मैसेज आता है तो आपको आरटीआई वाले से संपर्क करना पड़ेगा। गूगल पे लिखना आरटीआई मेल आईडी, उनको डिटेल में मेल करना पड़ेगा। तो मैं जब फाइल करता हूँ ना तो ऐसा होता है कि अगर 24 से 48 घंटा के अंदर में किसी स्टूडेंट्स का नहीं आता है तो मैं दोबारा से फाइल कर देता हूँ। तो दो तीन बार ट्राई करते हैं तो मेल आ ही जाता है, कंफर्मेशन मेल मैसेज। अगर आपका कंफर्मेशन मेल मैसेज नहीं रिसीव होता 24 से 48 घंटा के अंदर में, देन आपको आरटीआई से सर्टिफाइड कॉपी नहीं आएगा। तो आपको बार बार ट्राई करना है। मैं बार बार एक ही बात बोल रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा परेशान हो रहे हो तो बेटर है कि आईसीआई के थ्रू चले जाइएगा। सर्टिफाइड कॉपी कैसे मंगवाना या वेरिफिकेशन के लिए कैसे अप्लाई करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस स्टूडेंट्स का आरटीआई से सर्टिफाइड कॉपी के लिए फाइल हो गया। आप लोग भी यही तरीका है। अगर आपको पेमेंट पेज पे नहीं जा रहे हो तो फॉर्मेट को सही करोगे, बार बार पेमेंट फेल्ड हो रहा है तो आपको दोबारा दोबारा ट्राई करना हो, क्योंकि आरटीआई वेबसाइट पे प्रॉब्लम चलता ही रहता है। बाकी आप लोग आरटीआई से सर्टिफाइड कॉपी मंगवाते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आराम से मंगवा सकते हो। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर। आपके स्क्रीन पे मई 23 सीए इंटरमीडिएट का रिजल्ट शो कर रहा है अनअकैडमी का। इसके अलावा अब आपके स्क्रीन पे सीए फाउंडेशन का रिजल्ट शो कर रहा है अनअकैडमी। अनअकैडमी पे आप लोग महाबली फास्ट ट्रैक बैच में भी ज्वाइन कर सकते हो। सीए फाउंडेशन दिसंबर 23 का स्टूडेंट्स, अगर आप लोग सीए फाउंडेशन का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो अनअकैडमी से या सीए इंटरमीडिएट का सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हो तो अभी आप लोग कूपन कोड यूज करोगे Chartered Studies ten coupon code, आपको एडिशनल 20% का डिस्काउंट मिल रहा है। ऑफर 12 अगस्त 2023 तक का है। स्टूडेंट्स, अगर आप लोग अनअकैडमी से क्लासेस लेना चाहते हो सीए फाउंडेशन या सीए इंटरमीडिएट का, तो अभी 20% का डिस्काउंट चल रहा है। 12 अगस्त 2023 आखिरी डेट, तो जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन लेकर के अपना क्लास स्टार्ट कर सकते हो। और हाँ स्टूडेंट्स, यहाँ पे अनलिमिटेड व्यूज है, कितना बार भी आप लेक्चर को देख सकते हो। आप लाइव चाहो तो लाइव देख सकते हो, रिकॉर्डेड चाहो तो रिकॉर्डेड लेक्चर देख सकते हो। आप लोग प्लीज़ मेरा कोड यूज कर लीजिएगा Chartered Studies ten coupon code, आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। अनअकैडमी पे पढ़ने का मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इसके बाद जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप आसानी से ले सकते हो। बस आपको कोड यूज करना है Chartered Studies ten coupon code. Please students code जरूर यूज कीजिएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर।